पुनात्मों प्रमात्मा कहा करते थे मोती मुक्ता दर्सतना ही ये जग है सब अंधरे दीखत के तो नेर्ने चसम इनका फिर्या मोतिया बंधरे अब ये संत मत भाग चार में आपको दिखाते हैं इसी सावन सिंग जी के बोल ये क्या कहते हैं इसे पहले थोड़ा सा सचा सोदाला को और दिखा देता हूँ आपको दिखाते हैं एक पुस्तक है सचकंड की सड़क नाम तईसा बड़ी है लख देंगे जम आदमी कट कमर जैनका ओपर कमाल कर रहा हूँगा इस पुस्तक में सचकंड की सड़क है कोती यानि मैटल रोड है सिद्धी कोती कोई दिक्कत नहीं सुमाएं इसा नाम तईसा लिख जैखिव इनकी दिखावा है मैटल रोड की साइए खुड़े नरे अब ये एक पुस्तक है सचकंड की सड़क पहला भाग इसके राइटर हैं दासन दास हजूर माराज सतनाम सिंग जी डेरा सच्चा सोदा शिरसा ये नाम भी सतनाम धर्य अपना सतनाम सिंग अब ये सतनाम जी थे जो सच्चा सोदा के जो परवर्तक हमाने जाते हैं सिरी बिलोचिस्तानी सामस्ताना के खिमामल सिंग जी के सी देउतरादिकारी थे दूसरे यानि पहले वो थे दूसरे उसे ने ये लिखा है ये पुस्तक, सतनाम सिंग जी ने, ये देखना कहाँ से है, धंदन सत्गुरु तेरा ही आसरा और सचखंड की सड़क पहला भाग, ये वो ही है महराज जी सतनाम सिंग जी की तरफ सी जी को, और ये कहाँ से छप्या है, ये प इंदर सेन परबंदक, परमारतु देश प्रिंटिंग प्रेस, डेरा सचा सोदा, सतनान सिंग जी मारग शिर्सा, रियाना पिनकोड इतरी, इसके दोसे 26 प्रेश्ट को हम ले चलते हैं आपको, ये है 226 प्रेश्ट, सच्कंड की सड़क, इसका अन्वाद किया है, एक सबद है का अलग अनामी आया रे सारे देश छोड़के, जी छोड़के, मैं आया तेरे लिए प्यारे देश छोड़के, ये कहते हैं सिवद्याल जी की अमरवाणी है या, इसका यानवाद कर रहे हैं, अलग अनामी आया सारे देश छोड़के, जी छोड़के, मैं आया रे तेरे लि काल निर्जन ने की है संतों का देश सच्खंड या सतलोक है देख ठीक है अब यहां संतों का देश सच्खंड या सतलोक है ठीक और वही सत्पुरुस या आजी पुरुस का सत्थान है ठीक इस सच्खंड के उपर या सतलोक के उपर है और सदा एक्रस है वहां चेतनिता ही चेतनिता है परकास ही परकास है नीचे पेंड तक की कुल रचना का आधी और अंत वही है और उसी को यानि सचखंड को इस सत्लोक को क्या कहते हैं सत्लोक को सत्नाम भी कहते हैं सत सबद भी और सारसबद भी कहा जाता है वाई बोली है नो की नो थोड़ी सी फिर बदल कर रहे हैं इस सचखंड को सत लोग को जो वह अजरमरा विनासी है वहाँ चेतनता ही चेतनता है परकास ही परकास है और कुछ नहीं वाप है और उसी को सत नाम भी कहते हैं सच्खंड को और सत सब्द भी कहते हैं और सार सब्द भी उसे सत लोग को कहते हैं सत नाम भी उसी को कहते हैं अपने अत्माओं ये हिनका ग्यान जो वेदों से भी उपर का है और और दिखाते हैं एक कथा सुना रखी है सावन सिंग जी ने के एक समय एक इंद्रमती नाम की राणी थी और वो कबीर साहिब की सिस्या होगी और फिर ये क्या बताते हैं के पहले कबीर साहिब चले गए सचखंड में और वो समागे वगवान में क्योंकि वहां तो नूर ही नूर है परकास ही परकास है आत्मा वहां जाकरह से मिल जाती है जैसे बूद समंदर में बगवान नहीं है वहां पर ये इनका अज्ञान सिध्धानत है रादा स्वामी पंथ दंदन सत्गुरु पंथ और यो जैगुरु देव पंथ अब इनका डिसकुसन दिखाता हूँ आप देखना खैरान रह जाओगे ये है संतमत परकास स्वान सिंग जी के सथ संगों का वतनों का संग रह है ये रादा स्वामी ब्यास से परकासी था अर इनके तो कती वतन हैं आमिठ हैं आपको दिखाते हैं 189 परिष्ट पर ले चलते हैं ये देखो संतमत भाग चार और परिष्ट 189 निचाते हैं इस तरहे रानी इंदुमती थी जब उसको कबीर साहिब सच्खंड लेकर गए तो उसने वहां जाकर देखा कि कबीर साहिब ही सत्पुर्स है और कहती है कि हाई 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 अगर आप मुझे इतना बता देते कि मैं ही सत्पुर्स हूँ तो क्या मैं आपकी सेवा नहीं करती है कहते हैं तुझे विस्वास नहीं आता अब तुझ यहां आ गई है तेरी मर्जी कह ले तेरी मर्जी है कह ले अब इनका इजा पर कह रहे हैं कि इंदर मती ने सत्व लोक में जाकर कबीर साहिब को देखा उसने वहाँ जाकर देखा कबीर साहभी सत्पुरस हैं फिर थारे अलाकित गया हुद परमदनी जब आप लेख रहे हैं कबीर साहभ सत्पुरस हैं और वह इंदर मती का उदारन दे रहे हैं तुम्हारा परमदनी के होगा वहाँ पर फिर और फिर दूसरा वो कहा रहा जब वहां कबीर साथ बिलगे जाक है अब आपको एक और दिखाते हैं दो सो सट परिष्ट पर है ये देखिएगा इसी संत मत भाग चैर में और दो सो सट परिष्ट पर है आद देखिए यहां पर सत संगी ने पूछा हज़ूर संतों की पद्वी कहां तक है माराज जी सावन सिंग जी बोले अमारी इतनी वुदी और अकल नहीं कि हम संतों की पद्वी को समझ सकें फिर भी सुनो रानी इंदू मती कबीर साहब के समय में हुई थी इनकी अकल हुआ पढ़दा पढ़ रहा इंदर मती ता हुई दौापर में कबीर साहब हुए कल्यूग में उसमे कबीर साहब करुना में नाम से आई हुए थे कबीर साहब इस कबीर एज यह कबीर समकाली नहीं थे फिर भी हम इनकी इतनी बुद्धी को देखेंगे कहां काम करती है राणी इंदू मती कबीर साइब के समय हुई थी पहले कबीर साइब मालक मजजा विलीन हुए देखी इन अपनी सिद्धान्त को फिट रखें है के पहले तो कबीर साइब जाकर मिल गे सच्खंड में डूब का मिर गे इनके कहने के इसाबत है कि वहां से परकास ही परकास है आतमाय से मिल जाती है जैसे बूंद समंदर में पहले कबीर साइब मालक में जाकर विलीन हुए वो तो मिल गे उसमें और फिर रानी हुई फिर रानी जाकर उसमें डूब का मिर गी और जब रानी ने सच्खंड में जाकर कबीर साहिब की पद्वी देखी तो कहने लगी महराज ये दी आप पहले ही बता देते कि मैं ही अकाल पुरस हूँ मैं सत्पुरस हूँ तो मैं बजन सुमन करकर कि वर्त परिशान ना होती कबीर साहिब ने उतर दिया तुम को उसस में विस्वास नहीं आना था रब ले आदमी या तो ये साची लख रहे है कबीर साहिब अकाल पुरस है लेकिन जब पहले कबीर साहिब जाके मालक में विलीन होगे और पाथ से तराणी होगी फिर वो बात कब करी उनने देन की अकल पर पड़दा पड़ रहा वो बात कैसे करी फिर कबीर साब दीखे कि वो कर जब बुंद मिलगी समंदर में वहां अलग कैसे रहे वो सचा ही ये है कि वहां सिरिष्टी अलग है और ऐसी मनु सदर सिर्ष्टी है और परमातमा भी साकार है उनका अलग से सिंगासन बहुत सुंदर है पुनातमा कहते हैं गुरू बिन काहुन पाया गयाना जो थो थो था वो छड़े मूर्ड के साना जैसे थो थो थे वो उसने कोई पुरिष्रम कर रहा है कोट रहा है तो मूर्च अदमीय उसमें कुछ नहीं निकलना जैसे कि इस इने धान जढ़ से और पराल डाल रहियो और फिर उसने कोई कोट रहे अरिम्यों के मैं इसमें धान जढ़ू हूं उनका यहुत गूतला रहा है या कती बोड़ी भूज से तो इस पूरे सत्गूर बिना काहुन पाया गया ना जो ठोथा भूछ छड़े मूड के साना अब आपको दिखाते हैं ये खुद भी इस बात क्योंकि इन्होंने ते कहीं की इट कहीं का रोडा अरियो रादा स्वामी बड़ा कुनबा जोड़ा इनको आपने मालूम तुम लिख के रहे हो और कौन सी वे औफ वर्शीप पर मातमा के पाणे की ये इनका सत्नाम में सम्झ नहीं आरएं सत्नाम क्या उन पांच नाम में सत्नाम भी दे रख्या ये पांच नाम देते हैं ओंकार, ररंकार, जोत नरंजन, सोहम और सत नाम सत नाम इन जपनगा भी दे रखिया है और सत नाम फिर बिला सचकंड भी यही है, सत पुरुष भी यही है और सार नाम भी यही, सत नाम भी यही है और सार सबद भी यही है जैसे किसी ने जंगल में रहता हो, कदे कार देखी ना सुनी सुनी हो, सडक भी सुन रखी हो, पैट्रोल भी सुन रख्या हो, उसे कोई पूछा है भी तु कार मज आता है, कार देखी है तुने, बता कार कैसी होती है, पैट्रोल किसे कहते हैं, तो वो कहे कि पैट्रोल कार कry melting, कि ठरेवर किसए कोयी केते हैं, कर कोई कर दूसर केंगे हैं, और रखच कोई धरेवर कीश restrict के थे हैं, कर कोई दॉसर के ते人だ तो था आए इंजिनियर, तो इसे थे ये माराधी, ममाराद थे सत्धिने च多少 टोब के रेरे किर शह साच्छनेश भी टोब कारे बारे में और सत्कुर्दाम ना पहुंचेंगे ये चौरासी के ढोर यहां तक कहा है कि सत्क लोक में नहीं जा सकते ये लोग क्योंकि इनका साधना है गलत है एक पुस्तक है घट रामेड आपने स्री सिवधाल जी की जीवनी में थोड़ा सा पढ़ा कि इनके गर्पे गुरुगरंद सा पाठ होता था और तुर्सी दास हाथरस वाले के सिस्थ थे इनके माता पिता अब गर्म को चर्चा चाला है तो बच्चे भी तो सुनते हैं जो पाठ हो रहा है सत्संग होता है तो इसको किसी ने फिर मिसगाइड कर दिया और उससे भी न्यारा उसने पांचों नाम सुरू क पांचों नाम काल के जानों यह देखिएगा यह है गट रामान तुलसी साहिब हाथरस वाले की बेल डियर प्रिंटिंग प्रेस इलहबाद से यह छपी है यह दो बागों है हम पर थम बाग दिखा रहे हैं आपको अब यह 27 प्रेस्ट पर देखिएगा अब यहां से सुरू करक्या वैसे इनोंने बहुत लंबा चुड़ा हम थोड़ा हलेंगे दानी कहें जीव सुन भाता बिना दान करहों मैं घाता जब जीव कहें समझ सुन भाई करों घात के ही कार्ण जाई अंतर गुफा तहां चल जाऊं तहां साहिब के दरसन पाऊं पांचों नाम जीव जब भाख्या और चटा नाम गुप्ट कर्राक्या पांचों नाम काल के जानो तब दानी मनसंग का आनो निरगन निराकार निरवानी धरम राय ये पांच बखानी जीव डाम निज कह विचारी जान बूज दानी ढ़नी धकारी कह जीव दरगवाने धकार है कह जीव दरगदानी भाई हम चल जाई नाम चित लाई दानी दान चुकाओ आई जब यहे बाट निभन तो पाई कह कर आंस कहा तुम जाई बात आपनी को सुन जाई कहे जीव सत लोग निवासा मैं चल जाऊं पुरुष के पासा दानी कहे दूर है भाई अगम पंथ कैसे नब जाई कौन नाम मारग को जाई और कौन नाम से उबह आई इतना भेद को हो समझावा और बात जीव जब घर की पावा अब जीव बोलता है दानी सुन वी दिवात हमारी हम चल जाऊं पुरुष दरबारी कहते हैं सुरत नर्ट ले लोग से धाऊं आदी नाम ले काल गराऊं उन पांच नामों से अलग है ये आदी नाम ले काल गराऊं और सत नाम ले जीव उभारी अस चल जाओं पुरुष दरबारी अब ये सत नाम के है और आदी नाम क्या है सत नाम ये दो अखर का है इसमें एक ओम है गीता जिद्ध धैर नमर 17 के स्लोक नमर 23 में क्या है औ तत सत इती निर्देसाः बिर्मने तर्विद समरता है औउम तत बिर्म का और तत परिर्म का यहारी आक्सर परुष गार्ष तो इस सत नाम मद ये सत नाम दो अखर का है एक ओम पलस में दूसरा तत वसंकती और सार नाम ये आदी नाम है इन तीनों इन से प्मोक्स होगा जीव का, ये कलियर कर खे रहे हैं, ये पांचो नाम काल के जानों, ये पांचो नाम काल के हैं, जर्रंकार, उंकार, जोत, नर्रंसो, हमर सतनाव, ये कभीर साथ पे कठे कर लिए, अपना अत्मा, अब ये तह न रादास्वामी वालों का ग्य पांच नाम देते हैं, अब हम आते हैं, वे ओफ वर्सिप पह, पहले दिन का ग्यान देख लिया, सच्कंड क्या सत लोग है, न कह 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 का नहीं पता, फिर इनकी वे ओफ वर्सिप क्या साधना क्या है, जिससे मोक्स मान रहे हैं, कि हम सच्कंड जाओंगे, और तर्कुटी जाओंगे, यह तब बच्चों वाला खेल बना रहे हैं, इसको तर्कुटी को तो यह सा मान रहे हैं, जैसे बरवा लेगा बस टेंड हो, और कोई चला जा जा पैदल बैठो जा यहां से गाड़ी में बैठो, और दो में पहुंचिए, तर्कुटी में जाने से पहले तो बह पहले ही निर्दारी तो होता, कहां जाना होता, उसके लिए सारे पासपोर्ट और किराया, वो पहले जो गाड़ जोड़ना पड़ा, नो डू सर्टिपिकेट उस देश का, सव देश आने के लिए, तो हम यहां काल के लोग मरे रहे हैं, यहां के पांच परधान है, गुरु जो यह रादा स्वामी ओले देते, वो पांच नाम अलग हैं, यह पांच नाम, यह कमलों के हैं, जो आपको दिय जाते हैं पर्थाम मतर में, तो अब हमने इनकी वे अफ़ वर्सिब देखने हैं, कि पूजा करते हैं, वास्तविक वे उफ़ वर्सिब कौन सी है, रियल यान ये है अजूर सावन सिंग जी के सत्संगों का संग है और ये कहां से छपी है ये आपको दिखाई दी थी संतमत प्रकास बागचार महराश सावन सिंग जी प्रकासक ये सेवा सिंग सेक्रेटरी राधा स्वामी सत्संग जी रावाव जैमर सिंग जिला अमर सर मुद्रक हैं सरताज प्रिंटिंग प्रेश्ट टंडा रोड जो सी अस्टेट जाल अंदर से अब हम इसके 211 प्रेश्ट पर आते हैं ये हैं 211 प्रेश्ट और ये हैं संतमत प्रकास बागचार हैं यहां से पढ़ते हैं, देखिए, अक्सर रूप निखरती चाली छोड़ दिया अब देश बिगाना, अब इस वार्णी को डिफाइन करने लगें, साम्ण सिंग जी, यह संसार सर है, जो अक्सर है वह ब्रम है, इनों ने गीता जी का पढ़ दिया, यह संसार सर है, और अक्सर हुआ वह ब्रम है, और नी अक्सर पार्बरम है, और जब यह संसार बना है, हम इस महल दुनिया में गुजारा करते आ रहे हैं, किन्तु अब गुरू की करपा से आतमा इस महल को छोड़कर सत लोग को जा रही है, गुरु गर्ण साहिब में बड़े गहरे गुप्त रहसे हैं एक स्थान पर आता है कि बावन अच्छर लोक तरह सब कुछ इन के माही ये अखर खिर जाएंगे वो अखर इन में ना ही गुरु गर्ण साहिब के इस परिष्ट पर आगे क्या लिखा है कि सोई गुरु पूरा कहावे दो अखर का भेद बतावे एक छुडावे एक लखावे तो प्राणी निज घर को पावे फिर कहते हैं जे तु पढ़्धा पंडित बिन दोई अखर दोई नावा परण्वत नानक एक लंगाए जे करसत समावा गुरु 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 पूरा कहावे दो अखर का भेद बतावे एक छुडावे एक लखावे तो प्राणी निज घर को पावे इब यह दो अखर हैं यह एक तो यह सतनाम है दो अखर का इसमें एक ओम है एक गुपत है वो दास बताएगा आच्छा और तीसरा जो है न यूँ जे तू पंड़ा पंडित बिन दो अक्र दो इनावा प्रणवत नानक एक लंगाए जे करसत समावा अगर पंडित को कहते हैं पंडित विद्वान तो इन दो अक्र के विनाद सारे वेद भी घोट रहा है ना तो तेरा पंड़ नाविर्थ है आगे बताया कि कभीर साहथ नं explains यदि तू गुनी हो ग्यानी हो तो वे अक्सर बताो जो वे अक्सर पारवर मेर्म है आप उतर भी दे था ये दो अक्रे ये पारबर में हैं और एक अक्र ने दुनिया बनाई और एक ने सत लोग बढाए ये नई यूगा टाजोड है सत लोग सत लोग सुन रहा है जा था इनने और यही कबीर साहिब कहते है कहे कबीर दो अक्र भाख होगा ख़समत लेगा राख अब ये भी गुरुगरण साहिब में वारिया कबीर साहिब की तो इशम्ने सफ़च किया कबीर साहिब ने कि दो अक्र का नाम जाप करे भाख माने बोले उसका जाप कर और होगा ख़समत लेगा राख ये थी इसके देने वाला दिकारी होगा तो तेरी पलपल पर रक्षा होगी अब आगे देखो गुरु नानक साहिब जी फिर कहते हैं एक अक्र हरिमन वसे नानक होत निहाल ये आदी नाम है सार नाम जिसको कहते हैं और दो अक्र का ये सत नाम है ये दो अखर ये सत नाम है ये आदी नाम है एक अखर वही उस में गटनावाण में इसका परमाने दो सो एक्षिट हमने पढ़ लिया बैशिट पढ़ते हैं एक सतान पर फिर गुरु साहिब कहते हैं बेद कतेव सिमरत सबसासत इन पढ़्धा मुक्त न हुई एक अखर जो गुर्मक जापैती इसकी निर्मल सोई हम ये सही करें कि एक नाम है बस यानि सास्तर सूस्तर पर रणते हैं कोई लाव नहीं एक अखर जो गुर्मक जापै है वो आदी नाम के बारे हम कहा हुई जब करना है और ये क्या कहते हैं देखियो इनके नुआदे वह अखर आपके अंदर है इस वाणी का नुआद करें सामन सिंग जी गुर्नानक देव जी की वह अखर आपके अंदर है और पार पर मज़ा के मिलेगा मरे पाच्छे मिलेगा बूत बने पाच्छे वे अक्राप के अंदर है अरपार पर मज़ा के मिलेगा ये धर्म हमारा धर्म नहीं ये जात हमारी जात नहीं यो देश हमारा देश नहीं हमारा देश सचकंड है और हमारी जात सतनाम है ये पेरागा टाज़ोड है सतनाम पहें पराया देश छोड़कर आत्म अपने देश को जा रही है आप देखियो सुरत साफ उड़ी उचे को छोट गया सब महल पुराना अब आत्मा पुराने महल को जिसमें लाखों जनम रही छोड़कर सतनाम मजा रही है सतनाम मजा रही है अब सतनाम मजा रही है आप आगे देखो आगे चड़ चड़ अधर समानी सबद सबद का मरम पिछानी ये इनके अपनी वाणी है बनाई हुई अंदर सबद के दरजे हैं ये अंदर पाऊंगे ओम सबद और सोहम सबद और सत सबद परमातमा कहते हैं सोहम सबद हम जग में ले आए और सार सबद हमने गुप छपाए कबीर साहब की वाणी से निकाल लिया न यह पर बिना ज्यान के सिर पैर बिना समझ महाओं कि अब कहते हैं अंदर सबद के दरजे हैं ओम सबद, सोहम सबद और सतबद अब जैसे गुरु नानक देव जी कहते हैं दो अक्र का वेद ये तो करें अंदर पाऊंगे वह बार नहीं किसी ने पिसे मिलेंगे आत्मा दर्जे के अनुसार अपने असली मकसद भाव असली देश को जा रही है अपने आत्मा मुती मुक्ता दर्सत ना ही ये जग है सब अंदरे दिखत के तो नेन चिसम इनका फिर्या मुतिया बंदरे अब सपश लिखा इसमा लिख भी रहे हैं और जाप के कर रहे हैं ये पांचो नाम काल वाले और इन सच्चा सोदा वालों ने थोड़ी सी चतुरता कर ली कुछ ने कह दिया इनको कि ये तो पांचो नाम काल के लिख रहे हैं इनको ने फिर तीन नाम सुरू कर दिये हुआ छोड़ दिये अकाल मुर्थ सबद सुरू पीराम और सत्पुरुख अब इन ने ने सोची बताओ कौन के को अगा पके कर दिये सत्खंड के अकाल मुर्थ को और सबद सुरू पीराम को और सत्पुर को वो तो हमने पाना है उसको तो हमने ढूंड ना है खोजना है उसके पास तो पहुंचना है ये तो प्रियाईवाची नाम है जैसे एक जल पानी नीर जल पानी नीर अब जैसे आपको दो अखर का नाम दाश देता है जिसको सत नाम कहते है उस सत नाम से बोकी लगाई जाती है स्वांस और उस्वांस से और फिर वो बोकी यानि वो पाइप पहुंच जाती है जल तक फिर उस पर हैंड पंप मसीन लगाई जाती है मसीन समझलो वो है सार नाम और ये दो अक्षर का दो दो मंतर आपको दिये जाते हैं समझलो पाई पर वोकी मारना स्वांस हो स्वांस की वोकी मारनी आपने और फिर सार नाम जबाब को वो मिल जाएगा हैंड पंप का मसीन उपर की पिर करो सिम्रन और परमात्मा यानि जल पराप्त होगा अब देखो गुरुनानक देव जी को ये मानते हैं मोक्स पराप्त हुआ उन्होंने कौन सा मंतर जाप किया था ये देखिएगा जनम साखी भाई बाले वाली सबतों वड़ी भाई बाले वाली जनम साखी ये डाक्टर जवार सिंग, किरपाल सिंग एंड कमपनी ये इसके छापने वाले परकासक है ये जनम साखी अज तक छप चुकिया नालों वड़ी है सब तों वड़ी ते पुरातन है पुरानी भाई बाले वाली जनम साखी श्री गुरुनानक देव जी दी पंजे साहिब दी साखी देश दसा पादसा हैं देश जीवन समये तो मुकमल साखिया हन पुरकासक हैं डाक्टर जवार सिंग, किरपाल सिंग एंड कमपनी पुस्तकावाली गली नमबर आठ और ये बाग रामानन्द अमरत सर इतना ये नोट साड़ी कोई ब्रांच नहीं है ये तो अपना इनका होगा है अब इसके 547 प्रश पर हम आते हैं ये 547 पना है जनम साखिय का ये समंदर दी साखिय अब यहां आते हैं बाला संधू वाज बाला संधू बोले बाला और मरदाना दो सिस्त एक श्री नानक देव जी के अंगद जी को बता रहे हैं बाला जी अंगद जी पूछ रहे हैं जी की कोई महिमा सुनाओ तो बाला संधू वाज ताते है गुरू अंगद जी जद गुरू नानक जी अजीते अजीते पासां विदिया हुए ता मरदाने किहा सचे पात्सा जी असा समूंदर ता गेखिया पर लंका नहीं देखी जिते रामचंदर जी तड़ाई किती है ता गुरू नानक जी किहा चलो भाई बाला ते मरदाना तुहानू रंज नहीं करना आखी मीटो आख मीचो जा आखी मीट के खो लिया ता समूंदर दे कंडे जाई खड़े हुए ते आखन लगे बाला ते मरदाना मेरे पीछे पीछे चले आओ और मुखों वाहे गुरू वाहे गुरू कहिंदे आओ ते आगे आगे गुरू जी तूर पए जैसे दर्ती ऊपर तूर दे सन समंदर में चलपड़े जैसे दर्ती में चलते उसे तरह समुंदर उपर तुर पए जाँ चले जावन ते पीछे पीछे बाला ते मरदाना जावन ता मरदाने विचार किती की गुरु जी गुरु नानक देव जी ओम सोहम जपदे जानदे हन ता मरदाना भी ओम सोहम लगा जपदे लगा गोते खावन जाँ गुरु नानक जी देखन ता मरदाना गोते खांदा है ता गुरु जी किहा के मरदाना तु गुरु जी दी करनी वल नहीं देखना गुरु जी दे वसना पर चलना चाहिए तो मर्दाना ओहे आख जे असा आख्या है ता मर्दाना फिर लगा वाहे गुरू वाहे गुरू के हैं ता फिर जल उपर उसे तरह तुरन लगा पुनातमो ये जो जनम साखी है यानि गुरुनानक देवजी के विशे में और सब अन्य गुरू के से में सत्ग्यान है इसमें लिखा हुआ अब ये अन्वाद है पंजाबी साइदना कहियां के समझमाई हो ओम सोम के लिख राक है ना समझमाया हो ये है बाई बाले वाली गुरू नानक देवजी जनम साखी बाई चछतर सिंग जीवन सिंग अमरत्सर परका सके इसके इसके 569 प्रिश्ट पर ये समंदर जी साखी एक दिन मर्दा ने कहा कि माराज मेरा मन चाहता है कि समंदर में जो लंका है वहां का भर्मन किया जाए तो ऐसे चलते चलते है अब ये सारा ये आगया कि आगे आगे गुरुजी ओम सोहम काजाप करते चले जा रहे थे वो पंजाबी ना समंदमाई होती ही इंदी में ना करा किया और फिर मर्दाना ने सोचा हम भी ओम सोहम काजाप क्यों ना करें जब मर्दाना भी ओम सोहम की रट लगाने लगा तब वह लगा गोते खाने गुरुजी पीछे पीछे तो हसकर कहने लगे कि मर्दाने से इसका धर कि वे गुरू के बताए मारक पर चले इसलिए तु फिर वाहे गुरू जप तेरा उसी से कल्यान है पुना अत्माओ ऐसा क्यों कहा गुरू नानक देव जी ने स्वेम तो जाप जप रहें सत्नाम का और सिस्वों को कह रहें यह नहीं जप ना क्योंकि उनको आदेश था उस प किते बार नजाई सार सबद बार जो पढ़ी बिचली पीडी हंसना तेरही गुरू नानक देव जी को परमात्मा मिले थी सचखंड से आकर के अपने लिला नुसार सभी अच्छी आत्माओं को मिलते हैं जैसे वेद बताते हैं और उन से कह दिया था कि यह नाम जपो तुम यह सथ नाम जपो ये हैं दो अखर का नम और वो रादा सवाम है आले नंग कि जो गुरमख जा पै यह गुरू पूरा का हुँ जो दो अखर का बेद बता हुए ताइन आले ते पूरे कोई ने यह 5 अखर के बता हूए है अब दो अखर का यह है जो आपके समक्स कहा और गुर्णानक देव जी ने इसलिए मना कर दिया था मनदाने को कि कहीं आने वाले समय में कोई इस नाम को जापना कर देर बेद खुल जावा है क्योंकि गुर्णानक देव जी जैसे मापुरुस उनको भगवान चाहिए था समाज नहीं उन्होंने परमात्मा किया गया का पालन किया इस मंतर का किसी को थर्ड परसन को भेद नहीं दिया सेकंड को भी नहीं दिया और यह परमानी जरू कर दिया कि मैं यू नाम जप्प्या करता है इससे मेरा मुक्स हुआ आज वो सत नाम पुन्यात्म हो आपको मिल गया है और इससे मौक्स होगा यह बंडें पांच नाम और फिर नो को ना समा दील आले बस पांच नाम तो मंडलांगे हैं फिर तुम कित गड़ोंगे जब यह मंडलांगे काल के हैं तुम कहां जाओगे फिर वो जाने वाड़ा नाम बताओ प्रमात्मा कहते है सो हम सबद हम जग में लाए सार सबद हम गुप्त चिपाए अब सो हम सबद ने लिया कबीर साइब की वानी ते अब वो सत सबद को तो ना इनका पला पड़ा अरना ये वो नाम दो अखर का नाम नहीं देते है तो इससे सद हो गया कि राधा स्वामी पंथवाणों का ग्यान गलत इनकी वे ओफ वर्षिप इनकी साधना गलत तो ये पूरा पंथ काल के जाल में है दास कोई इरिशा वस नहीं कह रहा परमार्थ वस ये बात कह रहा है पुनात्मो ये जनम साखी एक सरदार के बच्चे नहीं लागा दी हमारे को जब इस ग्यान से प्रीचित हो गया हमने तो गुरु गरंथ साहिब को देखा और सद्गरंथों को देखा तो वो अपने इतियास से खुद प्रीचित होते है प्राणी उसने लाकर बताया कि जी आज दर्ड विश्वास हो गया हो रहा है कि इसी मंतर को गुरु साहिब जाप करया करते थे और गुरु नानक देव जी के तिरिक्त इस मंतर का किसी भी नीचे उसके बाद के जितने भी गुरु साहिब होए है उनको इस मंतर का भेद नहीं था ये पर्तेक्स प्रमान है जब गुरु नानक देव जी ने अपने सेसको इसलिए कह दिया कि कहीं आग गए इसका कोई जाप ना कर ले और वानी में लिख रख्या था अपनी वानी में ये मंतर तो उस वानी को छोड़ दिया गया गुरु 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 नानक देव जी कि ये मंतर नहीं जपना तो वो बच्ची हुई वानी छोड़ी हुई वानी एक प्रानसंगली नाम की एक पुस्तक अलग से बना रखी है उसमें सपेशल लिखा है कि गुरुनानक देवजी की मेले पहले की वानी है जो गुरुगरंद साहिब के रचना करते से में रह गई थी ये अलग से लिखी गई उसमें कलियर लखे है दोनों अक्सर गई अब यही कहते हैं जिन जिन को भगवान मिले हम सोल्तानी नानक तारे दादू को अपदेस दिया जात जुलाहा भेद नपाया का सीम्हे कबीर हुआ अदिन्य ग्रीबदास साइब जी ने कहा कि हमें भगवान ने तारा किन को हम सुल्तानी अबराहिम सुल्तान अधम नाम के एक मुसल्मान राजा थे नानक जी को दादू जी को हम सुल्तानी नानक तारे दादू को उपदेश दिया जात दुलाहा भेद नी पाया, वो कहा सी माए कभी रोया, अब गृबदास साहिव जिन अपने अमरत बानिम लिखा है, ओ हम सो हम पालडे रंग होरी हो, चोदा लोक सड़ाव राम रंग होरी हो, तीन लोक पास अंग धर रंग होरी हो, तो ना तुले तुलाया राम रंग होरी हो, ये दो अक्षर का मंतर ये तुम्हें दिया जाता कहते हैं इसके एक स्वांस की सिम्रन एक पलडे में दर्दे तराजू के एक पलडे में और दूसरी तरफ ये चोदा लोग चोदा लोग ये बगवान सिव का लोग विश्मु का लोग बिर्माजी का लोग दुर्गा का लोग और ये नीचे के पाताल फिर ये स्वर्ग लोक और ये बिरम लोक दरमराज का लोक ये कहते हैं चोदा लोक तर रख दे उस एक मंतर के जाफ के वराबर के फालडे में और तीन लोक पासिंग दे रहे हैं पासिंग कौनसी होती है जैसे हमारे गरों में ये बिजनस करने वाले जो बनिये आते थे, गेहूं कनक तोलने के लिए, जैसे गेहूं गुड सक्र जो भी हो, मोल लेने आते थे, तो वो क्या करते थे, पहले धनी को तराजु देखाते थे, देख ले भाई, उसमें जो थुड़ी तुरुटी होती थी, तो उसको बैलेंस बनाने के लिए, उसकी पालड़ा ठीक हो जा, उसमें जो डिएफेक्ट ना रहा है, पालड़ा बिलकुल परलल हो जा, तो वो पास्षेंग बोल्या करते, उसने पास्षेंग, और उसी तरफ बटा रख लेते थे, और बाकी से सुदा तुल्या करते थे, अलग से, तो क्या बताते हैं, कि ये दो अ का मंतर है, ओम सोहम पालड रंग होरी हो, और चोदा लोग चड़ाव राम रंग होरी हो, और ये तीन लोग ते पासिंग दरदे, इनकी ते गिनती है कोई ना सोदे में कोई ये, और तोदा तुले तुलाया राम रंग होरी हो, कहते हैं वो पालडा जिसमें एक सत नाम के सुम प्रजाएंगे वो, यानि इतना वेलुएबल है ये, पुनात्माओं एक लाला जी था, वो दो बाई थे, उनमसे छोटे की मर्चु होगी, वो छोटे के दो पूतर थे, कोई 18 वरस का, कोई 16 वरस का, अब जब देखा, पिता जी का अंतिन संसकार हो गया, उसकी गती गती जैसे ये करायक ने सारा काम हो लिया, तब रोटियों की समस्या आई, तो उन बच्चों की माने, जिसका पती मर गया था, उसने अपने दोनों बच्चों से कहा के बेटा, तुम अभी बच्चे हो, तुम बिजनस नहीं कर सकते हैं, अपने ताउजी के साथ, पिता जी के बड़े भाई को ताउजी बोलते हैं, तुम अपने ताउजी के साथ मिलके हैं, बेटा, पार्टनर्शिप कर लिओ, और अपना बिजनस करो, उनकी माने कहा के ले बेटा, मेरे पास तिरे पिता जी के समय के कुछ लाल रखे हैं एक लाल उसमें लाकों रुपे का होता था उसकी माँ ने एक पोटली में दस बारा लाल बांध रखे थे वो दे दिये पुत्रों को और उन से कहा कि अपने ताउजी को कह दो पैसे ता हमारे पास है नहीं इन लालों को गिर्वी रख दें गहने रख दें और फिर कुमाएंगे हमारे हिस्से में जो आवेंगे फिर इनको छुटवा लेंगे अब दोनों बच्चे मा के दिये हुए लाल लेकर गए ताउजी से प्रार्थना की ताउजी मेरी मान कहा है हम अभी बच्चे हैं हमारा पार्टनर्शिप कर लो अब उसेटना उनके ताउजी नोगे खोल कर देखे उल्टी एक ठड़ी बांद दी नो की नो अग बेटा ये तो बहुत कीमती है इनको वापस रख के आओ अपनी मा को कह दे छुपा कर रखे इनको चौकस और बेटा इसी कोई बात नी मैं पार्टनर्शिप करता हूँ और मेरा वहाँ पर उधार चलती है उधार जुआ के लाँगा तुम्हारे को और फिर देते रहेंगे धीरे धीरे जुरूत होगी जब ले लेंगे लालों को तरी मा को करे अच्छी तरह सुरक्षित रखे इनको दोनों बच्चे वापस आए मां से कह दिया कि मां ताउजी ने ऐसे ऐसे बोला है तो मां ने वह लिए भाई ठीक से ये रख दूँगी छुपा के कभी ले लियो बेटा जब आव सकता हो अब उसके ताउजी ले गया उनको दोनों बच्चों को दूसरे सहर में वहाँ उस बच्चों की पैचान करानी चाही कि ये समझ ले लाल और लालिडी के वेद को एक सेट से पचास जार रुपे का सामान लिया उधार पर जहां वो रुके हुए थे दरमसाला में आकर उनके ताउजी ने कहा बेटो अपने बतीजों से कहा कि लो ये लाल उस सेट को दे कर आओ जिससे पचास जार रुपे का सोदा हमने उधार लिया है और उसको कहना कि ये लाल है ये रख लो और हम आपके पचास जार रुपे दे जाएंगे लाल ले जाएंगे दोनों बाई गए सेट जी से कहा सेट जी हमारे ताउजी ने ऐसे ऐसे कहा है ये लाल आप रख लो और हम आएंगे आपके पचास जार रुपे दे दे देंगे अपना लाल ले जाएंगे अब उस शेट ने क्या किया एक जोरी बुलाया जो परख करता है और उसे दिखा कभी देखना ये लाल कैसा है जोरी ने कहा ये लाल नहीं है ये तो लालडी है लाल तो लाक रुपे का होता ये तो दो सो रुपे की भी ना विक्के ये तो नकली है लालडी अब उस सेट ने वो पुठा कर वो लालडी बार फ्यांकि दी गली में ले जाओ थारे लाल ने दोखे बाज़ो कप्टी हो अरे तुम्हार ताओ ऐसा तो नहीं था आज तक तो उसे नहीं सा जुलम नहीं किया हमारे साथ आज ये दोखा करते हो मैंने कुण सा मांगा था तुम्हारे से यानि सो सुनाई और वो बालक सरमिंदे होगे उठा कर उस लालडी को आगे और डिला सा मूँ छोड़ रहा क्या उनका ताओ जी बुला बेटा क्या बात होगी वो कहने लेगे ताओ जी लाला जी गड़ाने कमा आदमी है वो तो बहुत गल्ट बोलता है हमारे लाल को लालडी बता रहा है और एक आदमी बुलाया उसने उसने बतानी कैसे चेक किया नो बिले ता लालडी है और गली में फैक दी और कहने लगा तुम्हार ताओ जी ऐसा तो नहीं था दोखे भी करने लगया हमारे साथ ताओ जी ने खेल खेले राखे था फिर देखे अरे बेटा और ये लाल ते देखी दे रख्या था बाई मेरे से दोखे से दिया गा बेटा ये ता सचमुच लाल लडी है ले ये देखा लाल उसको और कहो देखो हमारे ताओ जी का दोखा लगया उसका दोना विष्वास दड़ करका हो दोन्हों भाई फिर गए अक ले लाल जी मेरे ताओ का दोखा लगया था ले ये हलाल है उसने शेट ने फिर बुलाया जोरी वो पार्कू उसे नाती देखते करके वो टेस्ट ने बुला है ये हलाल है ये हलाल है अब शेट कहता है उन बच्चों को अब देख तुम्हारे आख दी हों तो ये हलाल है और वो लालडी थी अब उन दोनों बच्चों को ऐसा जटका लगया उन उन गणी गोर से पैचान कर ली लाल और लालडी की अब वो आपे सागे गर पर है उनके ताओ जिन कहा बेटा जाओ अपनी मा से वो लाल लियाओ और उनको गिर्वी रख जाएंगे किता है अर इब चलेंगे दोबारा तो गहनी उदार होगी अपने उनको दे दे देंगे किता है अक अच्छ अब ताओ जभी गई वो भागे गे दोनों मा मा अखा बेटा आगे तुन आखा आगे आजा रोटी खाओ अख नहीं पहले वो लाल दे वो लाल दे अर ताओ जी के उपर बहुत करदा हो गया है उदार ह होगी है गिर्वी रखके उनको अपना काम चलाएंगे अक ले बिटा वा मा लाइट कार्ड गवागे ठड़ी अर ले बिटा नो के नो रखे हैं बच्चा न सोची इप देखते ला लाल है कि लाल दी वो खोल कर देखिए वो सारी लाल दी थी बच्चों न वहीं पटक दी अक मा आप तो बहुत बोली हो यह मतला लेक भी नहीं है यह तो सारी लाल दी है लाल तो लाक रुपे का होता है यह दो सो रुपे की भी नहीं उनकी माता जी कहने लगी बेटा मुझे तो पता नहीं तेरे पता जी के समय के रखे थे बने सो चलाल होंगे यह अब वो बच्चे लेकर नहीं गए वो लालडी अपने ताउ जी के पास जाके कहने लगे ताउ जी मेरी माँ ना बड़ी बोली है उनमा लाल ते एक भी कौनी सारी लालडी है जब वो ताउ जी कहता बेटा यह उस दिन भी लालडी थी तुम मेरे पास लेकर आए थे यदि मैं कह देता यह लालडी है लाल नहीं यह दो सो रुवे की भी नहीं है तो त्री मानियों का वहो मेरा पती मर गया तो मारे लाला नभी लालडी बताव है उताओ और बेटा आज तुम को मैंने इतना समझदार कर दिया कि लाल और लालडी की तुम खुद पिछान करना लगे अपनी लालडी आप पिछान दी तुम पने अत्मा उदास चाता है का आपको इतना अपने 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 लाल और लालडीयों को खुद पैचान लो जैसे इस शेख बच्चे ने पैचान कर ये जनम साखी गुरुनानक देवजी आते दिखाई कि सच मुचाप जो कहते हो ये सच है और यही नामोक्स का हवाकी सब जूट है तो पुनातमो परमातमान छस्सों वरस पहले ये अमरतवाणी और ये ग्यान ये सद्गर्णतों में आज भी दमान है उस समें हमें पता था लेकिन उस समें इनको परतीगा जवादी थी धरमदास तो ये लाख दोहाई ये सार नाम और ये बूल ग्यान ये मूल ग्यान है ये तत्व ग्यान है इसमें सब वे आफ वरसिब भी पूजा की विधी भी और साथ में धातम ग्यान कैसे थरिष्टी रचना हुई कैसे क्या हुआ कैते हैं इसको अभी छुपा के रखना मूल ग्यान बार जो पढ़ ही ये बिचली पीडी हंसनी तरही तो गुरु नानक देवजी ने बेन लगा जिया था इसके उपर के खबरदार इसको जाब किया तो अब बेन खोल दिया परमातुमाने उनकी दया से ये बिचली पीडी आगी और सब का कल्यान होगा जो सरन मा जाएगा बोलो सत्कूर दे